हेलो एवरीवन, आज कंप्यूटर के मोस्ट यूजफुल शॉर्टकट्स देखेंगे जिसका आपने कहीं ना कहीं प्रयोग किया होगा या करेंगे या करना पड़ेगा, क्योंकि मोस्ट कॉमन है, ज़्यादातर इसका इस्तेमाल किया ही जाता है। फर्स्ट शॉर्टकट देखते हैं। फर्स्ट है कंट्रोल प्लस पी। जब कंट्रोल प्लस पी जब प्रेस करते हैं तो हमारे पास प्रिंट प्रीव्यू ऑप्शन ओपन हो जाता है। नेक्स्ट है कंट्रोल बी। किसी भी टेक्स्ट को सेलेक्ट करके कंट्रोल बी करते हैं, टेक्स्ट बोल्ड हो जाता है। नेक्स्ट है कंट्रोल डी। किसी टेक्स्ट को सेलेक्ट करके अगर कंट्रोल डी प्रेस करते हैं तो हमारे पास फॉन्ट स्टाइल का डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाता है। जब अल्ट प्रेस करते हैं तो जितने भी टैब्स होते हैं उनके लिए एक लेटर ओपन हो जाता है जिसके माध्यम से हम डायरेक्ट एंट्री कर सकते हैं विदाउट एनी माउस। नेक्स्ट है F one. F one press करने के बाद हमारे पास हेल्प मेनू ओपन हो जाता है। नेक्स्ट है कंट्रोल ए। कंट्रोल ए से टोटल डॉक्यूमेंट को हम सेलेक्ट कर लेते हैं। एक पेज हो या दस पेज, टोटल पेज सेलेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है कंट्रोल एक्स। डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट करने के बाद कंट्रोल एक्स करने पर टेक्स्ट कट हो जाता है। फिर उसी को पेस्ट करना होगा तो कंट्रोल भी करके भी पेस्ट कर सकते हैं। इस केस में अगर हम कंट्रोल जेड करेंगे तो वापस प्रीवियस आ जाएंगे, कंट्रोल वाई करेंगे तो फिर नेक्स्ट चले जाते हैं। इसका मतलब कंट्रोल जेड से अंडू हो जाते हैं, कंट्रोल वाई से रीडू हो जाते हैं। नेक्स्ट है control plus delete. Control plus delete document text को सेलेक्ट करके कंट्रोल प्लस डिलीट करेंगे तो टेक्स्ट डिलीट हो जाता है। फिर वापस के लिए कंट्रोल जेड करके वापस कर सकते हैं। नेक्स्ट है कंट्रोल सी। कंट्रोल सी से सेलेक्ट होता है। टेक्स्ट को सेलेक्ट करने के बाद कंट्रोल सी करने से टेक्स्ट को हम कॉपी कर पाएंगे। फिर कहीं दूसरी जगह इसको कंट्रोल भी करके पेस्ट कर लेंगे। नेक्स्ट था कंट्रोल भी जो ऑलरेडी देख चुके हैं, पेस्ट करना होगा। नेक्स्ट है होम। जैसे कहीं कर्सर को शुरुआत में लाइन के स्टार्ट में लाने के लिए हम लोग होम बटन का इस्तेमाल करते हैं।
जैसे कि आप देख सकते हैं, जैसे कर्सर अभी वर्तमान के पास हम रखे हुए हैं, जब हम होम बटन प्रेस करेंगे तो यह स्टार्टिंग में होम के पास आ जाएगा। नेक्स्ट है control plus home. Control plus home से हम डॉक्यूमेंट के स्टार्टिंग में चले जाएंगे, जहां से डॉक्यूमेंट स्टार्ट हुआ है। नेक्स्ट है इंड। जब इंड कीवर्ड का इस्तेमाल करेंगे तो उस लाइन के सबसे लास्ट में हम पहुंच जाएंगे। जैसे कि देख लेते हैं, यहाँ वर्तमान के पास कर्सर रखे हुए हैं, अगर इंड को क्लिक करेंगे तो उसी लाइन के सबसे लास्ट में कर्सर पहुंच जाता है। नेक्स्ट है कंट्रोल प्लस इंड। जब कंट्रोल प्लस इंड का जब इस्तेमाल करेंगे तो हमारे पास क्या होगा, पूरा डॉक्यूमेंट के लास्ट में कर्सर पहुंच जाएगा। नेक्स्ट नेक्स्ट है शिफ्ट प्लस होम। जब शिफ्ट प्लस होम करते हैं तो कर्सर जो रहता है उससे हमारे पास लेफ्ट साइड के टोटल भी उस लाइन के जितने भी टेक्स्ट होते हैं उसको सेलेक्ट कर लेता है। देख लेते हैं, शिफ्ट प्लस होम से पहले के सारे टेक्स्ट को सेलेक्ट कर लिया। सेम चीज शिफ्ट प्लस अगर इन करेंगे तो राइट साइड के सारे वर्ड को सेलेक्ट कर लेगा, उसको भी देख लेते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है कंट्रोल प्लस लेफ्ट एरो, उससे एक एक वर्ड हमारे पास लेफ्ट की ओर कर्सर आएगा। उसके बाद है कंट्रोल प्लस राइट एरो, उसके बाद हमारे पास क्या होगा, एक एक वर्ड राइट की ओर कर्सर मूव करेगा। नेक्स्ट है shift plus delete. Shift plus delete से जो भी टेक्स्ट को हम सेलेक्ट करेंगे उसको डिलीट कर पाएंगे। कंट्रोल जेड करके वापस कर लेंगे। नेक्स्ट है कंट्रोल एफ। कंट्रोल एफ से हम डॉक्यूमेंट में फाइंड डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाता है। इससे हम किसी चीज़ को इस डॉक्यूमेंट में फाइंड कर सकते हैं। इसके अलावा हम कंट्रोल प्लस आई करके इटैलिक फॉन्ट में भी कर सकते हैं। जैसे हम डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट कर लेते हैं टेक्स्ट को, कंट्रोल आई करेंगे तो हमारे पास क्या हो जाएगा, इटैलिक हो जाएगा, थोड़ा सा टेक्स्ट टेढ़ा हो जाता है। नेक्स्ट है, इसके बाद कंट्रोल प्लस यू करेंगे तो हमारे पास टेक्स्ट क्या हो जाएगा, अंडरलाइन हो जाएगा। That's all for this video.